बिहार सरकार के द्वारा एक मनाई गई योजना के बारे में जो की इवाओं को रोजगार देगी इस योजना के बारे में हम आगे जानेंगे आखिर क्या कुछ प्लान बना रखी है बिहार सरकार ने बिहार में बिरोजगारों को रोजगार देने के लिए बिहार सरकार एक्सन में है सरकार की तरफ से यह भी कहा जा रहा है कि बिरोजगारों को रोजगार देने के लिए PCS पोर्टल बनाया जाएगा इस पोर्टल पर रोजगार देने वाली कमपनियों को सुची बद्ध किया जाएगा यानि को उनको जो है वहां पे इन्रॉल होना होगा पॉटरबल वेकेंसी देखकर भेरजगार इस पॉटल के माध्यम से रोजगार पास सकेंगे विहार में भेरजगार यूबाओं को कौसल विकास योजना के तहत जो ट्रेंडिंग दी गई है उस योजना के प्रसि सब्किन काजक्रम में बारद सन एट टो लाख इवार नवान की कि मैं से 925 लाख इवारें को परमान पद्र दिया जा जा ड़ा है कि 75,000 से अधीक विवार अभी प्रसिच्च्र ले रहे हैं वहीं डोमेन अस्कील में 90,247 लोगों का पंजीक रन हुआ है इसमें से 54,245 का मुल्यांकन हुआ है तो वही 50,762 को पर्मान पत्र भी दिया जा चुका है सरकार के तरफ से यह भी बताया गया है कि RTD योजना में 379 का पंजीक रन हुआ है जिसमें से 500 को पर्मान पत्र दे दिया गया है बतादे कि PM KBY के तहत 4800 पंजीक रित आवेदनों में से 1069 को पर्मान पत्र दे दिया गया है लेकिन इतने बनवान पत्र के बितरन होने के बाद भी कितने लोगों को रोजगार मिला है इसका रिकाउड किसी के पास नहीं है। युवाओं को प्रसिचन दिया जा रहा है। साथ ही सरकार यह भी कर रही है कि वे कितने को रोजगार दे रहे हैं। इसका आकड़ा तयार किया जाए। जो अधिक से अधिक लोगों को रोजगार देंगे उसके अधार पर उनकी ग्रेडिंग की जाएगी। अधिक से अधिक कमपणियां पोटल पर अपना पंजी करन करा सकेंगी। ऐसे में विभाग नहीं यह भी कहा है कि इसमें बिहार के विरोजगार इवाओं को रोजगार मिल सकेगा। इसमें भारत ही नहीं बिदेश की कमपणियों को जो है इसमें दोड़ा जाएगा ताकि वहां पे रिक्तियों के बारे में पता चल सकें। और दूसरा बिहार सरकार और भारत सरकार के उसे प्रसिशन काली सकरा करे रही है। इवाओं में रोजगार को ले कर कई तरह की पाहल करतीरी रही है, इसी कडिये में यह एक पोटल बना जा रहा है जिसकें तहग रेजगार इवाओं को रोजगार मिलेगा, बिहार और बिहार से चुड़े और भी ऐसे इंग खबरों के लिए बने रहें बिहारी नियोज के साथ मुझे दिजे जाज़त धन्यवाद